Hello students, so let's begin. Last lecture में हम लोगों ने कॉन्सेप्ट देखा था Universal Law of Gravitation का। अभी हम देखते हैं numerical. ओके, सो ये जो आपके पास numerical लिखा है ये टाइप 1 numerical है, ठीक। इसके अंदर दो टाइप के न्यूमेरिकल्स बनते हैं, दो टाइप्स हैं, ठीक है। दो तरीके से इसके, अ, कॉन्सेप्ट को आपसे मैथमेटिकली पूछा जाता है। तो मैं पहले टाइप 1 आपको करवा रही हूँ। Okay, so let's see the question. कहता है two objects of masses six into ten to the power twelve K G and seven point four into ten to the power twenty four K G are kept at a distance of this. Calculate gravitational force. Okay, जब भी आप सॉल्व करने वाला क्वेश्चन करें, चाहे आप प्रॉब्लम सम्स करते हैं मैथ्स के या आप फिजिक्स करते हैं, मैं फिजिक्स की बात करूंगी क्योंकि मैं साइंस पढ़ा रही हूँ इसीलिए। तो फिजिक्स में क्या रहता है, क्वेश्चन बहुत बड़े होते हैं, हम्म? अभी तो बहुत छोटा सा है बट वैसे जनरली बहुत बड़े होते हैं। क्वेश्चन को दो बार पढ़ो, पहली बार पढ़ो टू अंडरस्टैंड कि किस चीज़ के बारे में आपसे पूछा गया है, और दूसरी बार पढ़ो टू राइट गिवन। पहली बार पढ़ के मुझे समझ आ गया कि जो पिछला टॉपिक पढ़ाया था उसी के बारे में है, Universal Law of Gravitation के बारे में। तो Universal Law of Gravitation के बारे में इसका मतलब कहीं ना कहीं इस फॉर्मूले की बात आने वाली है। अब उसके लिए हम गिवन लिखते हैं। सेकेंड टाइम क्वेश्चन पढ़ेंगे और गिवन लिखेंगे। ऑब्जेक्ट ऑफ मासेस, मास हमको दिया हुआ है, स्मॉल एम की value six into ten to the power twelve K G. आप 6.0 भी लिख सकते हैं, ठीक है, मैं यही लिखती हूँ क्योंकि कईयों को क्या कंफ्यूजन रहता है, ये 6.0 होता है, ये 6.0 और 6 एक कैसे हुआ, डेसिमल हटा के तो ये 60 हो जाएगा ना, लेकिन डेसिमल हटा के जो नीचे 10 लगेगा उसके 0 से 0 कट भी तो जाएगा ना, तो इसीलिए ये कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ओके, और ऐसी गलतियां होना कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई गलत बात नहीं है कि आपको पता नहीं है, ये बात गलत है कि आपको नहीं पता तो आप सीखना नहीं चाहते हैं। तो अगर आप सीखना चाहते हैं, आपको नहीं पता, कई बच्चे होते हैं मीटर सेंटीमीटर के कन्वर्जन में उनको प्रॉब्लम होती है, किलोमीटर मीटर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अ-, कोई बात ही नहीं है कि आपको नहीं आता, अच्छी बात है नहीं आता, बट उसको सीखो कि आना चाहिए। तो यहाँ पे 6.0 जो है या 6 लिखे, बात एक ही है। चलो नेक्स्ट, कैपिटल है 7.4 into ten to the power twenty four K G, दूसरा मास के जी के जी दिया है ना। अच्छा, kept at a distance of, question में भी दे दिया डिस्टेंस, अगर नहीं समझ आता, पढ़ना नहीं है तो मीटर देख लो भाई, मीटर तो डिस्टेंस के ही बारे में होता है।
Three point six into ten to the power six metre. अच्छा, पहला गिवन लिखने का पहला मोटिव, ठीक है, टू चेक कि भाई सब कुछ एसआई यूनिट में है या नहीं है। अगर नहीं है तो उसको पहले कन्वर्ट करो, राइट। तो मास अपने एसआई यूनिट में है और डिस्टेंस भी एसआई यूनिट में है, तो सब कुछ एकदम बराबर है। निकालना क्या है, कैलकुलेट फोर्स। फोर्स निकालना है तो एफ आपको निकालना है। तो एफ निकालना है तो क्या करेंगे, फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है, G F is equal to G M M upon D square, correct. Values put करते हैं। जी की वैल्यू तो हमेशा फिक्स रहती है, six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। वैल्यूज पुट करते हैं। ये जी की वैल्यू रख दी, स्मॉल एम की वैल्यू रखते हैं six into ten to the power twelve, okay. Capital M की वैल्यू रखते हैं seven point four into ten to the power twenty four upon D का स्क्वायर। तो मैं स्क्वायर डालने की जगह दो बार लिख देती हूँ, ठीक है, ताकि थोड़ा इजी रहेगा। Three point six into ten to the power six into three point six into ten power six. Okay, बाप रे बाप, कितना बड़ा numerical हो गया, कोई बात नहीं। देखो अब इसमें आपको क्या करना है ना, फर्स्ट स्टेप आप करो, ये जीरो वाले जो है ना सबको एक तरफ कर दो, ठीक है। सबसे पहले आप जीरो वाले एक तरफ कर दो, मतलब टेन टेन की पावर जो है उसको आप एक साथ कर दो। लेकिन कैसे, ठीक है, इसको क्या करो आप एक ने, आपने एक मैथ्स में एक रूल पढ़ा होगा, ए की पावर एम, ठीक है, इंटू ए की पावर एन। कौन से क्लास में, आई थिंक एट्थ क्लास में आपका एक चैप्टर आता है एक्सपोनेंट करके, जिन्होंने वो एपीसी पब्लिकेशन से अरिहंत उसे पढ़ते थे, वो उसमें चैप्टर रहता था एट्थ में ए की एक्सपोनेंट करके, पावर एक्सपोनेंट्स ऐसा चैप्टर होता था। उसमें एक रूल आप मैथ्स में पढ़ते हैं, ए की पावर एम इंटू ए की पावर एन, यानी कि जब भी बेस आपका सेम हो और पावर डिफरेंट हो और दोनों क्वांटिटीज मल्टीप्लाई हो रही हो, तो आपका जो आंसर होना चाहिए, दोनों को अलग-अलग मल्टीप्लाई करके, अ, करने का, करने से ज़्यादा आसान क्या होता है कि बेस वही रहने देते हैं और पावर्स को ऐड कर देते हैं, राइट। तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगाएँगे। हमारे पास क्या है, टेन की power minus eleven into ten की पावर ट्वेल्व इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर, राइट। बेस तीनों में सेम है तो बेस वही रहने दो, पावर्स ऐड कर दो, minus eleven plus twelve plus twenty four, हो गया ना आसान। तो बस अब क्या करो, सारे नंबर को साथ में कर दो, six point six seven into six into seven point four into ten की पावर कितना आ जाएगा, टेन की power twenty four plus twelve thirty six, thirty six minus eleven twenty five, हो गया। अच्छा, यही चीज यहाँ पे भी करेंगे, टेन की पावर सिक्स, टेन की पावर सिक्स, टेन की पावर ट्वेल्व। देखो किस कहाँ से किधर आ गए, एकदम से numerical इतना सा हो गया। अच्छा, अभी भी वैल्यूज बड़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रही है, तो आप क्या करेंगे, दूसरा रूल यूज करेंगे। दूसरा रूल कहता है अगर ए की पावर एम है, ए की पावर एन है और दोनों डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है, तो बेस सेम रहता है, पावर्स को हम माइनस कर देते हैं। इसका मतलब यहाँ पे टेन की पावर ट्वेंटी फाइव है और टेन की पावर क्या है, ट्वेल्व, तो यहाँ क्या हो जाएगा, टेन की power twenty five minus twelve, correct, यहाँ पे लिख सकते हैं। और साथ साथ आप क्या करो, ये जो आपका है ना पॉइंट पॉइंट पॉइंट, इन पॉइंट को करो ख़त्म, ठीक है। तो ये करते हैं six sixty seven into six into seventy four upon thirty six into thirty six, zero zero लगा देते हैं, इसके दो ज़ीरो ऊपर आ जाएंगे, राइट, और यहाँ से दो ज़ीरो और एक ज़ीरो नीचे आ जाएगा, इंटू टेन की पावर कितना आ गया, थर्टीन, कैंसिल कर दो, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, ये तेरह ज़ीरो में से एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ क्या हो जाएगा, ट्वेल्व, राइट। बस अब आपका जो कट रहा है काटो, फिर मल्टीप्लाई करके सीधा डिवाइड, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, टू से कैंसिल हो रहा है ये, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवन जा, ये कर दो टू थ्री जा। अब करो मल्टीप्लाई, ठीक है। अब, अब, अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब आपको कुछ ट्रिक नहीं लगाना। अब आ जाओ अपने ट्रेडिशनल मेथड पे। तो सिक्स सिक्सटी सेवन को करते हैं थर्टी सिक्स से, थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई, nine five six four two, right. और इसको सिक्स सिक्सटी सेवन हो गया, थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई। अब इसको क्या करो, इसको आप डिवाइड कर दो थर्टी सिक्स इंटू थ्री से, टू फोर सिक्स फाइव नाइन, इसको डिवाइड कर देंगे, थर्टी सिक्स इंटू थ्री कितना होता है, एक सौ आठ, ठीक है। तो इसको करेंगे तो ये आ जाएगा टू से दो सौ सोलह। अच्छा, यहाँ पे ना मल्टीप्लाई करने में बच्चे क्या करते हैं, इसको पहले फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, फिर देखेंगे कि फाइव से मल्टीप्लाई करने के बाद नंबर बड़ा आ रहा है कि नंबर छोटा आ रहा है, ठीक है। अगर तो नंबर इस नंबर से छोटा आ रहा है तो फिर आगे मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करते हैं, अगर बड़ा आ रहा है तो फिर पहले मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। तो मतलब इतना करने की ज़रूरत नहीं है, पूरा टेबल नहीं लिखना है एक सौ आठ का। एक सौ आठ बड़ा नंबर है ना, आप पहला डिजिट देखो, पहला डिजिट क्या दिख रहा है, टू, इसका पहला डिजिट क्या दिख रहा है, वन। वन को किससे मल्टीप्लाई करोगे जो एक्सपेक्टेड टू आएगा, टू से मल्टीप्लाई करके, टू से करके देखो, अगर नंबर बड़ा जा रहा है तो इसका मतलब वन से ही मल्टीप्लाई होगा, वन से ही डिवाइड होगा। अगर टू से बराबर जा रहा है, जैसे टू से देखा यहाँ दो सौ सोलह आ रहा है, दो सौ सोलह टू फोर्टी सिक्स से छोटा है तो वो लिख दो। तो दो मल्टीप्लिकेशन में काम हो गया। पहले फाइव का सॉल्व करोगे, फाइव से मल्टीप्लाई, फिर धीरे धीरे खिसकोगे फोर पे, फिर खिसकोगे थ्री पे, मतलब ये तो हद हो गई, ठीक है। अब इतना इतना करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो ये तीन सौ पाँच हो गया। अब मुझे यहाँ पे देखो थ्री थ्री दिख रहा है ना, तीन से क्या क्या करूँ, तीन आ जाए यहाँ पे, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ आठ को, थ्री एट ज़ा फोर कैरी two, three twenty four, three twenty four आ जाएगा। थ्री ट्वेंटी फोर बड़ा हो जाएगा तो टू से मल्टीप्लाई करो। देखो मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, और मैं भी तो ट्रेडिशनली मेथड से कर रही हूँ ना। अब ये आ गया, ठीक है। अब ये एट आ गया, ओ हो हो, एट आ गया तो एट से मल्टीप्लाई करके देख लो, एट सिक्सटी फोर आ जाएगा। हाँ, फाइव ज़ीरो थर्टी पॉइंट कितना आ जाएगा, थ्री फिफ्टी है ना, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ चौबीस, थ्री से two twenty eight point three into ten to the power twelve newton force आ गया। लेकिन बताऊं मैं आपको एक चीज़ और बताती हूँ, आंसर को ना कभी भी इस फॉर्मेट में मत छोड़ो, छोड़ सकते हो, गलत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। ये डेसिमल जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है वो क्या आता है कि पहले मतलब डेसिमल के पहले एक ही डिजिट होना चाहिए। जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है उसके अकॉर्डिंग डेसिमल से पहले एक ही डिजिट आना चाहिए। तो डेसिमल से पहले एक डिजिट आने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो डेसिमल है इसको खिसकाना पड़ेगा। यहाँ कितना प्लेस खिसकाए आप, दो प्लेस, क्या हो गया two point two eight three into, अच्छा जब भी लेफ्ट साइड खिसकाते हो डेसिमल को जितना लेफ्ट खिसकाते हो उतना ही उसमें एडिशन कर दो। ट्वेल्व प्लस टू कितना हो गया, टेन की पावर फोर्टीन। तो final answer is two point two eight three into ten की पावर फोर्टीन। ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है आंसर लिखने का। ओके, ये वाला जो फॉर्मेट है ना, ये वाला, ये सही आंसर गलत नहीं है, आंसर करेक्ट है, लेकिन आपको स्टैंडर्ड फॉर्मेट आना चाहिए, यानी कि करेक्ट फॉर्मेट किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करने का। तो ये वो करेक्ट फॉर्मेट है। क्या किया, डेसिमल को दो प्लेस लेफ्ट लेकर आए ना, तो लेफ्ट में जितना आप खिसकाते हैं डेसिमल को उतना ही वैल्यू यहाँ पर आप ऐड करेंगे। ऐड कर दो, आंसर आ गया। तो this is the final answer. इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए या पूरी कैलकुलेशन अच्छे से इसकी कर लीजिए। ओके, सो अब हम लोग करेंगे सिमिलरली एक नया numerical, बिल्कुल सेम ही है, कोई डिफरेंस खास ऐसा है नहीं, तो ये देखते हैं। ओके, सो फर्स्ट इसमें क्या कह रहा है, दो ऑब्जेक्ट्स हैं, मासेस आपको गिवन है, एम कह रहा है फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन है और कैपिटल एम कह रहा है one point six into ten की पावर फिफ्टीन है और के जी, के जी, ठीक है। डिस्टेंस आपको दोनों के बीच का कितना दिया है, two point four into ten की पावर सिक्स किलोमीटर्स। ओके, नाउ यहाँ पे आपको गिवन लिखा आपने, गिवन में चेक करेंगे कि क्या सारी चीज़ें अपनी एसआई यूनिट में है, केजी में है, केजी में है, किलोमीटर में है। Kilometre is not SI unit, तो क्या करना पड़ेगा, मीटर में कन्वर्ट करते हैं। मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमेशा ध्यान में रखो इंटू टेन की पावर थ्री हो जाता है, या तो ऐसे समझो या फिर आप पावर में सीधा थ्री ऐड कर दो। किलोमीटर को मीटर में करने के लिए पावर में सीधा थ्री ऐड कर दो, मतलब क्योंकि आप किलोमीटर से मीटर में जाने के लिए क्या करते हो, किलोमीटर से मीटर में जाने के लिए आप क्या करते हो, इंटू थाउजेंड, इस थाउजेंड को टेन की पावर थ्री लिख सकते हैं। अब यहाँ पे ऑलरेडी टेन की पावर सिक्स है। अभी अभी हमने एक रूल डिस्कस किया मैथ्स का, बेस सेम मल्टीप्लाई तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो आप सीधा ये स्टेप कर सकते हैं, ठीक है, इसको ध्यान में रखेंगे। तो ये कर दिया हमने किलोमीटर से मीटर में कन्वर्ट। चलो ये हो गया आपके पास 2.4 point four into ten to the power nine metre. अब सारा सॉर्टेड है, values put, F is equal to G M M upon D square, G की वैल्यू है six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन इंटू मास कितना है फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन इंटू, अब देखो मैं यहाँ पे इस तरीके से वैल्यू पुट ना करके मैं डायरेक्टली वैल्यूज पुट करती हूँ, मतलब डायरेक्टली फर्स्ट स्टेप से ही मैं डेसिमल को जो टेन वाले हैं उनको एक तरफ कर देती हूँ। जी की वैल्यू सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन है इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन, मास कितना है फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन, पावर तो ऐड ही करोगे ना। अच्छा फिर क्या दूसरा मास है one point six power fifteen upon में डी का स्क्वायर, डी का स्क्वायर टू पॉइंट फोर का स्क्वायर करेंगे, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर होता है फाइव सेवेंटी सिक्स, तो टू पॉइंट फोर का स्क्वायर हो गया five point seven six into ten की power nine plus nine, right. अच्छा अब इसके बाद डेसिमल जो हटाना है हटा देते हैं, यहाँ से डेसिमल हटेगा, यहाँ से डेसिमल हटेगा, नीचे कितने ज़ीरो लग जाएंगे, तीन ज़ीरो। तो ये जो तीन ज़ीरो लग रहे हैं इसको मैं यहीं ऐड कर रही हूँ, ठीक है। और ये जो दो ज़ीरो हटेंगे इन दो ज़ीरोज़ को मैं यहाँ ऐड कर देती हूँ। अब जो कट रहा है काट दो, देखो स्टेप कितने कम हो गए। और आप भी ऐसे कर सकते हैं, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फोर से कैंसिल कर लो, फोर टू ज़ा एट, फोर सेवन ज़ा फोर टू ज़ा, अब तो कैंसिल होने वाला है, टू एंड थर्टी सिक्स, अब नहीं कटेगा। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, फाइव सेवन ज़ा फाइव कैरी थ्री, फाइव सिक्स ज़ा thirty, thirty three, thirty three upon thirty six into ऊपर क्या है, ऊपर आ जाएगा टेन की पावर, अच्छा इसको मैं थोड़ा अलग लिख देती हूँ, इंटू कितना था? थर्टी सिक्स। टेन की पावर इसको सॉल्व कर लो, पंद्रह में से ग्यारह गया चार, four plus fifteen nineteen, nineteen plus two twenty one, upon ten की पावर नौ नौ अट्ठारह, अठारह और तीन ट्वेंटी वन, ओ थ्री कैंसिल हो गया, रैंडम वैल्यूज में ऐसा हो गया, वेरी गुड। अब क्या, बस इसको डिवाइड करो, आंसर आ जाएगा थ्री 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 फाइव। अब थर्टी सिक्स दो डिजिट से तो जाएगा नहीं, तीन डिजिट लेना पड़ेगा, है ना। अब three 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 thirty six को किससे मल्टीप्लाई करें जो ये थ्री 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 लगभग आ जाए, तो एक काम करते हैं, थर्टी सिक्स को एट से मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। एट सिक्स एट कैरी फोर, एट इज़ twenty four, two eighty eight, लगता है छोटा है, नाइन से करके देख लेते हैं। नाइन सिक्स ज़ा फोर कैरी फाइव, नाइन थ्री ज़ा twenty seven, three twenty four, nine से चला गया। थर्टीन में से फोर गया नाइन, टू में से टू गया zero, ninety five, thirty six to ज़ा सेवेंटी टू पॉइंट थ्री टू ज़ीरो, ये आ जाएगा आपका। अब देखो यहाँ थर्टी सिक्स है, यहाँ टू थर्टी है, तो लगभग इसका मान के चलो थर्टी सिक्स को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सेवन से, सेवन सिक्स ज़ा two, two carry four, two fifty two, बड़ा हो गया, थर्टी सिक्स सिक्स ज़ा कर लो, two one six, ninety two point six is the answer newton. इससे इजी numerical नहीं हो सकता है, रैंडम वैल्यूज में भी वैल्यू कैंसिल हो गई। तो इसी तरीके से आपको भी करना है। अगर आप लोगों को समझ में ना आया हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं, मैं फिर से दोबारा इस टाइप का numerical और करवाऊंगी। बाकी और वीडियोस हम नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए।